नमस्कार दोस्तों, कंपटीशन एकेडमी के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। आशा करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी, रिवीजन भी अच्छा चल रहा होगा। इस समय तो इकाई दस पर रिवीजन आप लोगों को कराया जा रहा है अन्य विधा पर, जिसमें संस्मरण, रिपोर्ताज, यात्रा वृत्तांत, रेखा चित्र जो ये सब आपके पाठ्यक्रम में दिया गया है, उसी पर इस समय रिवीजन आप लोगों को कराया जा रहा है लगातार। आपने देखा कि कल हम लोगों ने चिट्ठी पत्री UPHESC में जो पाठ्यक्रम में जो दिया गया है, चिट्ठी पत्री है, अकेला मेला है, ऋण जल, धन जल, निराला के पत्र, ये सब कराया गया। UGC NET के पाठ्यक्रम में जो रिवीजन चल रहा है वो एक साहित्यिक की डायरी है, भोला राम का जीव है, जामुन का पेड़ है, ये कराया गया। MPPSC में अकेला मेला है, वो कराया गया। आज प्रेमचंद के साथ दो दिन, मनु भंडारी का एक कहानी, यह भी रमणिका गुप्ता की रचना, संस्कृति के चार अध्याय, इसका पांडे बेचन शर्मा उग्र का अपनी खबर, सुधिया उस चंदन के वन की, माटी की मूर्तें, तो यह सब आज आप लोगों को दिया गया है। और कल इकाई दस समाप्त तो हो जाएगी। कल प्रेमचंद घर में, क्या भूलूं क्या याद करूं, आवारा मसीहा, अरे आयावर, मेरी तिब्बत यात्रा, मुर्दहिया, तो ये सारी चीज़ें कल होंगी। आज हिंदी साहित्य में काव्यशास्त्र पर आधारित जो परीक्षा में महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाते हैं उस पर रिवीजन कराया जा रहा है। खासकर छंद पर आधारित प्रश्न है। वीडियो को अंत तक जरूर देखें। और जो हमारे MPPSC वाले वाले कैंडिडेट हैं, जिनका एडमिशन अभी कल हुआ है, जिनका एडमिशन आज हुआ है, उनका इकाई नौ और दस परसों आठ सितंबर से शुरू हो रहा है। इकाई नौ और दस अगर आप भी जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे दिए गए नंबर पर फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके सारी जानकारी ले सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। काव्य शास्त्र पर आधारित महत्वपूर्ण प्रश्न। निम्न में से सुमेलित जोड़ा क्या है? रस को काव्य की आत्मा कहा जाता है, छंद को काव्य का वस्त्र कहा जाता है, अलंकार को काव्य का भूषण कहा जाता है, आभूषण। विकल्प है एक दो दो तीन एक तीन एक दो तीन, तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन। वैसे जितने भी लोग देख रहे हैं, मैंने एक प्रश्न आप लोगों से किया था कि मीरा को संगीत की देवी किसने कहा है? मीरा को संगीत की देवी किसने कहा है? मीरा को संगीत की देवी, मीरा को संगीत की देवी किसने कहा है? बहुत सारे प्रश्न मैंने आप लोगों से पूछा था कि मीरा को संगीत की देवी किसने कहा है, या केशव को प्राकृत कवि किसने कहा है, या रामचंद्रिका के आधार पर किसने कृष्ण चंद्रिका की रचना की। तो इस तरीके से केशवदास को कोर्ट का कवि किसने कहा है, केशवदास को संस्कृत के क्लासिक पंडित किसने कहा है, प्रथम अलंकारवादी आचार्य केशव को किसने माना है। तो इस तरीके से बहुत सारे प्रश्न मैंने आप लोगों से पूछा था। चलिए अभी उसकी चर्चा भी हम लोग अंत में करेंगे।
मतिराम का जो रसराज है वो किस छंद में है, कुल कितने छंद हैं, तो इन सब की बात हम लोग अभी लास्ट में जरूर कर लेंगे, बता देंगे आपको। निम्न में से सत्य कथन कौन सा है? छंद को पिंगल भी कहा जाता है। छंदशास्त्र के प्रणेता पिंगल मुनि माने जाते हैं। लौकिक संस्कृत के छंदों का जन्मदाता महर्षि वाल्मीकि को, महर्षि वाल्मीकि को माना जाता है। तो उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन, तीनों सही है। अगला प्रश्न देखें, प्रश्न संख्या तीन, निम्न में से सत्य कथन कौन सा है? हिंदी साहित्य में छंद शास्त्र की दृष्टि से प्रथम रचना केशवदास की छंदमाला है। छंदमाला चार खंडों में है। छंदमाला का पहला खंड महादेव की स्तुति से, दूसरा खंड गणेश और पिंगल मुनि की स्तुति से प्रारंभ होता है। यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा सी, एक और तीन सही है। चार खंड नहीं है बल्कि दो ही भाग है और पहले भाग का, पहले भाग में महादेव की स्तुति से प्रारंभ होता है, दूसरा खंड गणेश और पिंगल मुनि की स्तुति से प्रारंभ होता है। वैसे आप देखेंगे पिंगलाचार्य को शेषावतार भी कहा जाता है। पिंगलाचार्य को कहीं लिखना चाहे तो लिख लें कि पिंगलाचार्य को शेषावतार भी कहा जाता है। अगला प्रश्न, और आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर व्यक्त कीजिएगा। और ये वीडियो पब्लिश वीडियो है, हमारे चैनल पर जितने भी व्यूवर्स देख रहे हैं सभी के लिए है। और अगर MPPSC के लिए आप जुड़ना चाहते हैं तो हमारे इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आठ, मैंने आपको बताया है कि आठ दिसंबर से, आठ दिसंबर 2023 से इकाई नौ और दस आपकी प्रारंभ हो रही है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण इकाई है। अगर आप जुड़ेंगे तो आपका पेपर 28 जनवरी को, उससे पहले ये सारी चीज़ें आपकी कवर हो जाएंगी। जो हो चुका है उसका वीडियो लेक्चर, पीडीएफ सब आपको उपलब्ध करा दिया जाएगा। और अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर व्यक्त करें। केशवदास ने छंदमाला में भाषा कल्पवृत्त की तीन शाखाओं में सुमेलित जोड़ा कौन सा है? सुर भाषा का कवि पुष्पदंत को माना, नाग भाषा का कवि महासु को माना, नर भाषा का कवि पिंगल मुनि को माना है। विकल्प है एक दो दो तीन एक तीन एक दो तीन, तो आपका उत्तर हो जाएगा दो और तीन सही है, पहला गलत है, क्योंकि सुर भाषा का कवि पुष्पदंत को नहीं माना गया है, बल्कि किसको माना गया है? वाल्मीकि को माना गया है। केशवदास ने छंदमाला में सुर भाषा का कवि किसे माना है? तो वाल्मीकि को माना है। छंद में गणों, गणों की संख्या कितनी होती है? आपका उत्तर हो जाएगा गणों की संख्या आठ होती है। आपने पढ़ा होगा सगण, तगड़, रगड़, मगड़, नगण, ये जो गण दिए गए कितने गण हैं? आठ हैं। अर्धसम मात्रिक छंद कौन से हैं? तो यहाँ पर चाहे बरवे हो, चाहे दोहा हो, चाहे सोरठा हो, चाहे उल्लाला हो, ये सब के सब अर्ध सममात्रिक छंद हैं। सममात्रिक छंद कौन सा नहीं है?
सममात्रिक छंद कौन सा नहीं है? आपका उत्तर हो जाएगा सी, कुंडलिया सममात्रिक नहीं है, विषम मात्रिक है। सममात्रिक नहीं है, विषम मात्रिक है, विषम मात्रिक है। सममात्रिक छंद कौन सा है? उत्तर हो जाएगा चौपाई और तोमर, ये सममात्रिक छंद है, जबकि छप्पे भी हमारा विषम मात्रिक है। तो यहाँ कुंडलिया और छप्पे ये दोनों विषम मात्रिक हैं। कुंडलिया किससे मिलकर बना होता है? उत्तर हो जाएगा दोहा और रोला से मिलकर कुंडलिया बनता है। छप्पे किससे मिलकर बना होता है? तो रोला और उल्लाला से मिलकर छप्पे बना होता है। अगला प्रश्न देखें, निम्न में से सुमेलित जोड़ा कौन सा है? सुवृत्त तिलक क्षेमेंद्र का, छंदानुशासन हेमचंद्र का, वृत्त रत्नाकर भट्ट केदार का, छंदमाला केशवदास का। तो यहाँ पर आपका उत्तर होगा डी, एक दो तीन चार सभी सुमेलित हैं। और अक्सर परीक्षा में आपने देखा होगा कि ये सुमेलन सुमेलित करने के लिए आता है। और एक बात और ध्यान रखिएगा, ग्यारह दिसंबर को जिनकी परीक्षा है वो लोग जरूर ध्यान दें। हमारे पास तो जितने भी कैंडिडेट हैं, जो भी पेड मेंबर्स हैं, वो या जो भी व्यूवर्स देख रहे हैं, उसमें ज़्यादातर लोग आप देखेंगे कि नेट क्वालिफाई हैं, जेआरएफ के लिए लगे हैं, या जिनका नेट क्वालिफाई नहीं हुआ है तो एक आध बार परीक्षा दे चुके हैं। अगर वह असफल हुए हैं तो असफलता के पीछे सिर्फ एक ही कारण होता है, साधारण प्रश्नों का गलत होना। बाकी जो कठिन प्रश्न होते हैं वो तो सबके लिए कठिन होता है। तो आप लोग भी कोशिश यही करिएगा, प्रयास यही रहेगा आपका रहना चाहिए कि साधारण प्रश्न बिल्कुल भी गलत ना हो, परीक्षा में जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि अगर एक प्रश्न साधारण प्रश्न आपका गलत होता है तो आप ये मानकर चलें कि कम से कम दस बीस हजार लोगों के बाद आपका नंबर हो जाता है। तो साधारण प्रश्न पर खासकर आपका ध्यान होना चाहिए। निम्न में से बेमेल जोड़ा कौन सा है? छंदसार भूषण की रचना, सुवृत्त विचार सुखदेव मिश्र की रचना, शब्द रसायन देव की रचना, छंदोर्णो पिंगल भिखारी दास की रचना। तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा कि ए बेमेल है। छंद सार, सार जो दिया गया ये भूषण की रचना नहीं है। किसकी रचना है? तो मतिराम की रचना है। कहीं पर लिखना चाहें तो लिख लें, मतिराम की रचना है। निम्न में से सही कथन कौन सा है? छंद मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, झ, ह, र, भ, श, ये सब अशुभ और दग्धाक्षर कहे जाते हैं। चौपाई सोलह मात्राओं वाला मात्रिक छंद है। तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन, तीनों सही हैं, तीनों सही हैं, जिनमें से ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा।
प्रबंध काव्य के लिए सबसे उपयुक्त और सुप्रयुक्त छंद कौन सा है? किसके लिए? तो प्रबंध काव्य के लिए। उत्तर हो जाएगा ए, वंशस्थ और रोला दो होते हैं। वंशस्थ भी महत्वपूर्ण है प्रबंध काव्य के लिए और रोला भी महत्वपूर्ण है। तो वंशस्थ और रोला ध्यान रखिएगा। कालिदास ने अपनी रचना जो मेघदूत लिखा है वो किस छंद में लिखा है? तो मंद्राकांता छंद में लिखा है। कालिदास की रचना मेघदूत किस छंद में है? तो मंद्राकांता में है। मनहरण छंद के बारे में सही कथन कौन सा है? मनहरण इकतीस वर्णों का छंद है, सही है। इसमें सत्वर गति को घनाक्षरी कहते हैं, ये भी सही है। इसमें मंथर गति को कवित्त कहते हैं, ये भी सही है। यानी आपका उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन। रमाशंकर शुक्ल रसाल के अनुसार घनाक्षरी के भेद कौन से हैं? उत्तर हो जाएगा दो, रूप घनाक्षरी और देव घनाक्षरी उन्होंने माना है, वर्ण घनाक्षरी नहीं। रमाशंकर शुक्ल रसाल के अनुसार मैंने पूछा है। निम्न में से सत्य कथन कौन सा है? सोरठा दोहा का विलोम यानी उल्टा होता है, सही है। रोला को काव्य छंद भी कहा जाता है, सही है। वीर छंद को आला भी कहा जाता है, यह भी सही है, यानी आपका उत्तर अठारह का डी हो जाएगा। निम्न में से सही कथन कौन सा है? बरवई छंद के प्रणेता रहीम माने जाते हैं, सही है। रहीम का बरवई नायिका भेद बरवई छंद में है, सही है। तुलसीदास रहीम की रचना से प्रभावित होकर बरवई रामायण लिखा, यह भी सही है। इसे नंदा दोहा भी कहा जाता है बरवई छंद को, यह भी सही है, यानी आपका उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन चार सभी सही है। कृपाराम की पांच तरंगों या अध्यायों वाली रचना हित तरंगनी में कितने छंद हैं? उत्तर हो जाएगा सी, चार सौ छंद हैं। ये भी पूछा जा सकता है कि कई बार पूछा गया हित तरंगिणी किसकी रचना है, तो कृपाराम की है। कुल इसमें तरंग कितने हैं या अध्याय कितने हैं, तो पांच हैं। तो इस तरीके से भी परीक्षा में प्रश्न रहता है। केशवदास, जिनका नाम वेदांती मिश्र भी है, इनके बारे में सही कथन कौन सा है? इन्हें हिंदी का प्रथम सर्वांग निरूपक आचार्य कहा जाता है, सही है। इनकी रचना छंदमाला के पहले भाग में सतहत्तर और दूसरे भाग में छब्बीस छंद है, सही है। उनतालीस सर्गों की रचना रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर कहा जाता है, बिल्कुल डी हो जाएगा, एक दो तीन, तीनों सही है। निम्न में से सही कथन कौन सा है? वी, वीर सिंह देवचरित्र में कुल तिरपन छंद हैं, सही है। वीर सिंह देवचरित्र छप्पय छंद में रचित है, सही है। इसमें लेखक को छप्पयों का बादशाह कहा गया है, गलत है। छप्पयों का बादशाह चंद्रवरदाई को कहा गया है। छप्पयों का बादशाह चंद्रवरदाई को कहा गया है, ध्यान रखिएगा, छप्पयों का बादशाह चंद्रवरदाई को कहा जाता है।
चंदवरदाई को कहा जाता है। वैसे इसके लेखक वीर सिंह देव चरित की अगर बात करें तो केशवदास की रचना है। वीर सिंह देव चरित केशवदास की रचना है और इन्हें छप्पयों का बादशाह नहीं कहा जाता है। वैसे केशवदास के बारे में जो भी मैंने पूछा था, केशवदास को प्रकृत कवि कहीं लिख लीजिए और खूब आता है परीक्षाओं में। केशवदास को प्रकृत कवि किसने कहा? तुलसीदास ने। रामचंद्रिका के आधार पर किसने कृष्ण चंद्रिका की रचना की? गुमान कवि ने। रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर किसने कहा? रामस्वरूप चतुर्वेदी ने कहा। केशवदास को कोर्ट का कवि किसने कहा? केशवदास को कोर्ट का कवि किसने कहा? तो विजयपाल ने कहा। बच्चन सिंह ने केशवदास को संस्कृत के क्लासिक पंडित कहा है। बच्चन सिंह ने संस्कृत के क्लासिक पंडित कहा है, जबकि हजारी प्रसाद द्विवेदी ने केशवदास को प्रथम अलंकारवादी आचार्य मानते हैं। तो ये मैंने पूछा था। वैसे मीरा संगीत की देवी हैं, ये कहा गया था निराला के द्वारा। मैंने कहा था अभी आपको बताएंगे, निराला ने कहा था, निराला ने गीतिका की भूमिका में कहा है। निराला ने गीतिका की भूमिका में कहा है कि मीरा संगीत की देवी हैं, मीरा संगीत की देवी हैं, ये गीतिका की भूमिका में निराला ने कहा है। अगला प्रश्न, छंद विचार पिंगल रचना चिंतामणि के किस रचना, चिंतामणि ने किस रचना को आधार बनाकर लिखा? तो उत्तर हो जाएगा प्राकृत पैंगलम और वृत्त रत्नाकर, इन दो रचनाओं को। मतिराम की रचना फूलमंजरी किस छंद में है? उत्तर हो जाएगा दोहा में। मतिराम का रसराज की अगर बात करें, रसराज, रसराज तो रसराज भी दोहा छंद में है, रसराज दोहा छंद में है। कुल 319 छंद हैं, जबकि वृत्त कौमुदी, मतिराम की वृत्त कौमुदी में वर्णिक, वर्णिक छंदों का प्रयोग किया गया है, वर्णिक छंदों का विवेचन है, सॉरी मतिराम के वृत्त कौमुदी में वर्णिक छंदों का विवेचन है। अगला प्रश्न देखें, कभी अर्थ आखर, आखर बत साचा और अनुहर ताल गतई नट नाचा, यह पंक्ति किसकी है? उत्तर हो जाएगा सी, तुलसीदास। देखिए कवि शब्द रचना के माध्यम से कभी ही अर्थ आखर बत साचा, कवि शब्द रचना के माध्यम से ताल और गति अर्थात छंद विधान का अनुसरण करते हुए अर्थ की ऐसी अभिव्यक्ति करता है, जो अनुहरिताल गतहि नटुनाचा इस तरीके से अभिव्यक्ति करता है जो नर्तक के समान प्रतीत होता है। तो ये तुलसीदास का कथन है। तुकांत का शास्त्रीय विवेचन किस रचना में किया गया है? काव्य निर्णय भिखारी दास, वृत्तरंगिणी राम सहाय, छंद प्रभाकर जगन्नाथ प्रसाद भानु। तो उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन। पहला भी होगा, दूसरा भी होगा, तीसरा भी होगा। निम्न में से तुक को तीन वर्णों उत्तम, मध्यम और अधम में किसने विभाजित किया है? उत्तर हो जाएगा भिखारी दास ने विभाजित किया है। प्रश्न कैसे लग रहे हैं, अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर व्यक्त कीजिएगा। मुक्त छंद के बारे में सही कथन कौन सा है? मुक्त छंद का आशय है छंद विहीन रचना। क्या छंद विहीन रचना को मुक्त कहा जाता है? मुक्त छंद कहा जाएगा? नहीं, यही पहला हमारा गलत है। मुक्त छंद का आशय होता है भाषा, भाव व छंद तीनों स्वतंत्र हैं। यह है मुक्त छंद का आशय। मुक्त छंद का आशय होता है भाषा, भाव व छंद तीनों स्वतंत्र हैं। मुक्त छंद का प्रयोग हिंदी काव्य में एक विद्रोह का प्रतीक है, सही है। मुक्त छंद का श्रेय प्राथमिक रूप से प्रसाद को, मुख्य रूप से निराला को जाता है। तो आपका उत्तर 28 का बी हो जाएगा। खुल गए छंद के बंध प्रास के रजत पास, अब गीत मुक्त और युगवाणी बहती आयास, यह पंक्ति किसकी है? उत्तर हो जाएगा युगवाणी में सुमित्रानंदन पंत द्वारा कहा गया है। युगवाणी, युगवाणी में सुमित्रानंदन पंत के द्वारा कहा गया है, तो 29 का डी हो जाएगा। 30 देखें, मुक्त छंद तो वह हैं जो छंद की भूमि में रहकर भी मुक्त हैं, यह कथन किसका है? निराला का है। परिमल में कहा गया है। किसमें कहा गया है? तो परिमल में, परिमल में कहा गया है। हिंदी में छंदशास्त्र का सर्वाधिक विस्तृत विवेचन किस रचना में है? तो छंदोर्णव पिंगल में है। 31 का बी हो जाएगा। प्रत्येक गण में कितने वर्ण होते हैं? प्रश्न संख्या 32, उत्तर हो जाएगा 3 होते हैं। छंद पढ़ते समय आने वाले विराम चिन्ह को क्या कहते हैं? तो विराम चिन्ह को कहा जाता है यति। वैसे छंद मैंने पढ़ाया तो यति क्या है, गति क्या है, लुक, तुक क्या है, गण क्या है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताया है। मैथिली शरण गुप्त ने अपनी रचनाओं में सर्वाधिक सर्वाधिक किस छंद का प्रयोग किया है? तो हरगीतिका का। जयशंकर प्रसाद ने आंसू काव्य में किस छंद का प्रयोग किया है? तो सखी छंद का। तो इस तरीके से आपने देखा कि ये 35 प्रश्न थे। बाकी अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर व्यक्त कीजिएगा। और अगर आप MPPSC के लिए जुड़ना चाहते हैं या UGC NET के लिए जुड़ना चाहते हैं या आपके कोई मित्र है जो जुड़ना चाहते हैं, तो UGC NET के लिए नया बैच जो मिलेगा लोगों को वह मिलेगा 15 दिसंबर से। 11 दिसंबर को UGC NET की परीक्षा है।
पंद्रह दिसंबर से न्यू बैच UGC NET के लिए मिलेगा, UGC NET के लिए मिलेगा और इसके लिए रजिस्ट्रेशन 10 दिसंबर से ही स्टार्ट हो जाएगा। 10 दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगा और जो कैंडिडेट 10 दिसंबर से या आज ही रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं उन्हें शुल्क में 1500 की छूट मिल जाएगी, जो कि लगातार दिया जाता है। जो मूल फीस होती है, मूल फीस में 1500 की छूट दे दी जाती है। मूल फीस में 1500 की छूट दे दी जाती है, तो आपका 1500 बच जाएगा। अगर आप जुड़ना चाहते हैं, आपके कोई मित्र जुड़ना चाहते हैं जो पढ़ने के इच्छुक हैं, तो उन्हें आप ज़रूर सूचित कर सकते हैं। तो बाकी हम लोग फिर मिलेंगे ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी में या किसी वीडियो लेक्चर में।